नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है। शुक्र अभी तक अपने ही घर वृषभ राशि में थे, अब वो यहाँ से निकलकर अपने मित्र के घर मिथुन राशि में आ रहे हैं। जब शुक्र मिथुन राशि में आएंगे तब तमाम राशियों पर इसका प्रभाव क्या पड़ेगा। देखिए, 28 मई को यहाँ आएंगे और 22 जून तक रहेंगे। तो मेष वालों, आपके धन भाव और सातवें भाव के स्वामी हैं और आपके यहाँ पर मिथुन राशि में आने से यानी तीसरे भाव में आपका साहस बढ़ेगा। छोटे भाई बहन के साथ आपका कॉन्फिडेंस यानी कि जो आपका बॉन्डिंग है वो बढ़िया होगा, आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई रहेगा। इस समय आप अपने दम पर बहुत कुछ हासिल कर पाएंगे। शुक्र आपके द्वितीय घर के स्वामी हैं, इसलिए धन के मामलों में अनावश्यक खर्च हो सकता है विलासिता की चीज़ों पर, तो थोड़ा सा कंट्रोल कीजिए। समय अच्छा है, पर इस समय खाने पीने की चीज़ों का खास ख्याल रखें। वृषभ राशि, शुक्र आपके लग्न और छठे भाव के स्वामी हैं। संचार, धन, परिवार के दूसरे भाव धन भाव में आएंगे। अब धन भाव में आने से बहुत सारे लोगों से मुलाकातें होंगी, शुभ मांगलिक कार्य में इन्वॉल्व होंगे, अपना मकान, भूमि, भवन, प्रॉपर्टी का सुख देंगे। और इस समय जो लोग व्यवसायी हैं, कार्यस्थल पर छोटी मोटी समस्याएं रहेंगे, लेकिन धन खर्च करने के समय सोच समझकर आगे बढ़ें। और दाम्पत्य जीवन ठीक है, संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। स्वास्थ्य के लिहाज से थोड़ा सा संभल कर रहिएगा, क्योंकि शुक्र की सप्तम दृष्टि आपके अष्टम भाव पर है, तो स्वास्थ्य हानि है। जो मिथुन वाले हैं उनके लिए शुक्र पांचवें और बारहवें भाव के स्वामी हैं और इस समय आपके लग्न में है। लग्न का मतलब प्रथम भाव, आत्मा, व्यक्तित्व और मन का स्थान। अब यहाँ पर शुक्र के आने से अपने कार्यस्थल पर आपका वर्चस्व रहेगा, आप बहुत ही आकर्षक दिखेंगे, खूबसूरत दिखेंगे। सप्तम भाव पर दृष्टि है तो आप पार्टनरशिप में काम करते हैं या आपका खुद का व्यवसाय है, आपका खूब चलेगा। आपके पांचवें घर के स्वामी हैं तो खासकर जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बहुत अच्छा वक्त है। वैवाहिक जीवन भी बहुत अच्छा है, संतान प्राप्ति के योग दिखते हैं। पुरानी किसी समस्या से आपको मुक्ति मिलने के योग हैं और इस समय आप गुड़ का सेवन करें तो अच्छा है। जो कर्क वाले हैं उनके लिए आपके लिए शुक्र चतुर्थ और एकादश भाव के स्वामी हैं और इसमें आपके बारहवें स्थान पर बैठे हैं, यानी विदेशी जमीन से लाभ होगा, लेकिन धन के मामलों में जरा सोच समझकर खर्च कीजिएगा। इसमें आपके द्वादश भाव में आने से गैर जरूरी सामान पर खर्च करने से बचना होगा। जो भी करें, कोई उलझने हो, बड़े बुजुर्ग का साथ लें, उनसे सलाह लें। इस समय आपको अपने घर से दूर जाना पड़ सकता है कुछ समय के लिए और रिश्तेदारों के साथ छोटे मोटे विवाद होने के योग हैं। जो व्यवसायी हैं उनके लिए बढ़िया है, विदेश से जुड़ा व्यापार करते हैं तो संभव है यहाँ पर आपको खूब पैसा आए। वैसे इस समय बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। सिंह वालों, शुक्र आपके तीसरे और दसवें भाव के स्वामी हैं और इस समय आपके एकादश भाव में आ रहे हैं। एकादश भाव इच्छाओं का भाव है, महत्वाकांक्षाओं का भाव है, तो मेहनत तो करनी होगी, पर मेहनत का फल भी आपको खूब मिलेगा। व्यापारी है तो छोटी छोटी यात्राएं आपको लाभ दे जाएगा। अपनों के साथ इस समय यात्रा के योग बन रहे हैं और साथ ही चूंकि आपके पांचवें भाव पर शुक्र की दृष्टि है तो ऐसे में लाॅटरी, जुआ, सट्टा से लाभ होगा, लेकिन फिर भी संभल कर, क्योंकि नुकसान भी हो सकता है। आवश्यकता पड़ने पर आप यहाँ पर बड़ों की सलाह से काम करें तो अच्छा रहेगा। जो कन्या वाले हैं उनके लिए शुक्र का ये परिवर्तन, देखिए शुक्र आपके जो हैं धन भाव और नौवें भाव के स्वामी हैं। आपके करियर, आपके प्रोफेशन यानी कि दसवें भाव में आ रहे हैं। अब दसवें भाव में शुक्र के आने से फिल्म, मीडिया, ग्लैमर वाले फील्ड में आपको खूब सफलता मिलेगी। किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं तो सफलता मिलेगी। आनंद बढ़ेगा, जीवन में प्रेम बढ़ेगा, स्थिरता आएगी, सुख सुविधाओं पर खर्च होंगे, वाहन का सुख, अपना मकान का सपना पूरा होना भी यहाँ पर दिखता है। तो शुक्र को और बेहतर कीजिए। रोज रात में सोने के पहले या भोर के समय ओम सुम शुक्राय नमः का जप करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तुला राशि, तुला वालों शुक्र का ये परिवर्तन आपके जीवन में बहुत सारा बदलाव लाएगा, क्योंकि तुला वालों आपके लग्न के स्वामी हैं, अष्टम भाव के स्वामी हैं और आपके सौभाग्य धर्म लंबी दूरी की यात्रा का भाव जो नवम भाव है यहाँ पर आए हुए हैं। अब इस समय आपको ऊंचाइयों पर पहुंचने से कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि शुक्र आपको सब कुछ देने वाले हैं। आपका ज्ञान बढ़ेगा, आपका जो रुतबा है वो बढ़ेगा, वाणी पर आपका साक्षात सरस्वती निवास करेगी, लेकिन इसका प्रयोग भी आपको सही तरीके से करना होगा। अब जो लोग व्यापारी हैं तो यहाँ पर लाभ भी होगा, लव लाइफ आपका बहुत अच्छा रहेगा। जो वृश्चिक वाले हैं उनके लिए शुक्र का ये परिवर्तन आपके सप्तम और बारहवें भाव के स्वामी हैं और अष्टम भाव में आ रहे हैं। अष्टम भाव जो दुर्घटनाओं का है, विरोधियों का है, दुश्मनों का है, विरासत का है। अब शुक्र के यहाँ आने से आपको अपने रिश्तों को बेहतर करना होगा, चाहे वो आपका जीवन साथी हो या फिर आपका लव हो। अब आकस्मिक रूप से जीवन में घटनाएं, दुर्घटनाएं, अटकलबाजी जैसी चीज़ें होंगी तो देखिए धन का नुकसान भी हो सकता है, तो बहुत सोच समझ कर धन खर्च करना है। हालांकि वाहन का सुख, मकान का सुख भी देंगे शुक्र, लेकिन मानसिक चिंताएं बढ़ा रहे हैं, तो इससे बाहर निकलने के लिए योगाभ्यास करें, गायत्री मंत्र पढ़ें, थोड़ा सा स्वास्थ्य का ध्यान रखें तो बढ़िया रहेगा। जो धनु वाले हैं उनके लिए शुक्र आपके छठे भाव और एकादश भाव के स्वामी हैं और इस समय आपके सप्तम भाव में आ रहे हैं, जो कि विवाह का भाव है, पार्टनरशिप का भाव है। अब शुक्र के यहाँ आने से आपके लिए जो आपकी पर्सनल चीज़ें हैं, मनचाही डील होगी, आपको उसका लाभ भी मिलेगा। काम को सीमित कीजिए, प्राथमिकताओं का ध्यान रखें तो बढ़िया है। जो लोग पार्टनरशिप में काम करते हैं उनको नए अवसर मिलेंगे और स्थिति से आप खुद ही संतुष्ट होंगे। वैसे लव लाइफ में, रिश्ते में थोड़ा सा यहाँ पर ज़्यादा अच्छा वक्त बना हुआ है। शादीशुदा जीवन भी बढ़िया रहेगा, धन के मामलों में भी अच्छा है। कुल मिलाकर ये वक्त आपके लिए बहुत खूबसूरत है, इसका फ़ायदा उठाएं। मकर राशि, शुक्र आपके पांचवें और दसवें घर के स्वामी हैं और इसमें छठे भाव में आएंगे। छठा भाव रोग, चोट, ऋण, कर्जे, शत्रु का भाव है। अब यहाँ पर शुक्र के आने से जीवन में मुश्किलें बढ़ेगी। छोटी छोटी बातों को लेकर कहीं वाद विवाद ना हो जाए, इसका आपको ध्यान रखना होगा। धैर्य को बनाए रखें। आर्थिक रूप से ये समय आपके लिए ठीक है, लेकिन उधार ना तो दें ना तो लें, क्योंकि ऐसा करने से आपके पैसे फंस जाएंगे, डूब जाएंगे। अगर हम रिश्तों की बात करें तो आपका लव लाइफ बहुत अच्छा है, लेकिन गलतफहमी किसी भी रिश्ते में ना आने दें, वरना रिश्ते खो सकते हैं, खराब हो सकते हैं। पेट संबंधी समस्या हो सकती है, थोड़ा ध्यान रखें। पाचन तंत्र पर इसका प्रभाव दिखता है। बात करते हैं कुंभ वालों की। कुंभ वालों आपके चतुर्थ और नवम भाव के शुक्र स्वामी हैं और इस समय आपके पंचम भाव में आ रहे हैं। पंचम भाव प्यार का, रोमांस का, शिक्षा का, बच्चों का है। अब यहाँ पर आने से शुक्र का आपके जीवन में लाभदायक परिणाम मिलेंगे और शुक्र आपको कई तरह की खुशियां भी देंगे, क्योंकि करियर में आपको उन्नति होगी, वृद्धि होगी। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बढ़िया रहेगा। शेयर मार्केट वगैरह में आप पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं सोच विचार कर। और इस समय आप शादीशुदा जीवन में बच्चों के साथ खुश रहेंगे। आपका सम्मान बढ़ेगा। स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सा सतर्क रहना है, क्योंकि अपच की समस्या इसमें परेशान करती हुई नजर आ रही है। तो खाने पीने का बहुत ख्याल रखिए। और जो कुंभ वाले हैं, आपका मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, धन दौलत, नौकरी, व्यापार में तरक्की होगा। अब जो मीन वाले हैं उसकी बात करें तो देखिए, मीन वालों आपके लिए शुक्र तृतीय और अष्टम भाव के स्वामी हैं। इस समय आपके माता विलासिता आराम के भाव चतुर्थ भाव में है, तो आपको भूमि, भवन, वाहन, प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा। कठिन मेहनत से फल मिलेगा। कार्य क्षेत्र में अपनी वाणी पर कूटनीति का ध्यान रखें, वाणी पर ध्यान रखें, कूटनीति से काम करें तो बढ़िया रहेगा। भावनात्मक रूप से कहीं भी ना बहें, वरना फंस जाइएगा। लव लाइफ में बहुत सारी चुनौतियां रहेंगी। सेहत का ध्यान भी रखें और इस समय कोरोना वायरस का वक्त है तो संभल के रहिएगा। साथ ही विवाद वगैरह से दूर रहिए, रिश्तों को संभालिए, क्योंकि रिश्तों पर निगेटिव प्रभाव है। फिलहाल आपसे विदा लेंगे।